मीठे modak तो सभी ने बना भी बहुत लिए और खा भी बहुत लिए। आज हम करते हैं कुछ अलग, यानी कि बनाते हैं हम CHATPATE MODAK। Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGEET। आज मैं बनाने वाली हूँ चटपटे crispy modak। इसे बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में। CHATPATE modak बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू, तीन से चार लहसुन की कलियाँ और चाहिए हमें ये पतला वाला पोहा। पोहा वैसे भी हर घर में अवेलेबल होता है, इसलिए मैं पोहा यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कॉर्नफ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के आलू, तो इसलिए मैं लूँगी दो कप पोहा। पहले एक छन्नी लेंगे, उसमें हम दो कप पोहा डाल देंगे और अगर आप ब्रेड यूज़ कर रहे हैं तो चार से पाँच ब्रेड के पीस डाल सकते हैं। फिर इसमें डाल देंगे हम बहुत सारा पानी ताकि ये पोहा अच्छे से भीग जाए और अच्छे से धुल भी जाए। अब इसे हम एक साइड में रख देंगे ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। हम लेंगे धनिया कटा हुआ, उसे भी हम छान लेंगे ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। अगर हम ऐसे ही डालेंगे पानी के साथ तो आलू का मिक्सचर हमारा गीला हो जाएगा। पहले हम आलू को कद्दूकस कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे, एकदम स्मूथ डो बने हमारा। इसे हम फैला देंगे ठंडा होने के लिए। फिर हम लहसुन को भी ग्रेट कर लेंगे, बिल्कुल पतले वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। देखिए पोहा भी हमारा पाँच से सात मिनट में ड्राई हो गया है, पानी इसका बिल्कुल निकल गया है और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ प्रेस करके, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। ये पोहा हम इसमें सारा डाल देंगे। फिर हम डालेंगे इसमें हरा धनिया जो हमने अभी सुखा के रखा था, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। फिर डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच भर के नमक, एक चम्मच देगी लाल मिर्च और दो चम्मच भर के डालेंगे हम इसमें चाट मसाला। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथ से। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप लहसुन अवॉइड भी कर सकते हैं, या हरी मिर्च अगर आप बच्चों के लिए भी बना रहे हैं तो आप हरी मिर्च भी अवॉइड कर सकते हैं। मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऊपर से हम लगा देंगे इसके ऑयल और इसे ढक के 10 मिनट के लिए हम रख देंगे सेट होने के लिए। 10 मिनट बाद ये अच्छे से सेट हो गया है। एक बार हम इसे चिकना कर लेते हैं थोड़ा सा। अगर आपको लगता है कि डो ज़्यादा सॉफ्ट है तो आप इसमें एक ब्रेड डाल दीजिए तो ये अच्छे से सेट होने लग जाएगा। हाथ में लगाएंगे ऑयल, इसका एक छोटा सा पेड़ा तोड़ेंगे और इसे अच्छे से पहले प्लेन कर लेंगे। फिर लेंगे हम modak का मोल्ड, उसमें दोनों तरफ ऑयल लगा के ये पेड़ा इसमें रखेंगे और इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि इसकी शेप modak वाली आ जाए। अगर आपके पास modak का मोल्ड नहीं है तो आप इसे हाथ से कटलेट की शेप में या छोटी टिक्की की शेप में भी बना सकते हैं। और जो भी इसका एक्स्ट्रा ऊपर से निकाल के हमने modak रेडी कर लिया है। देखिए कितना प्यारा लग रहा है। अभी हम इसे फ्राई करेंगे तो ये देखने में और भी सुंदर लगेगा।
आप चाहें तो पनीर की स्टफिंग वाले modak भी बना सकते हैं। पहले modak का मोल्ड लेंगे, दोनों तरफ ऑयल लगाएंगे, इसे बंद कर देंगे पहले। फिर छोटा सा आलू का गोला लेंगे, इसके अंदर डालेंगे और फिंगर की हेल्प से इसमें एक कैविटी बना लेंगे ताकि हम इसमें पनीर या चीज़ जो आपको चाहिए वो आप स्टफ़ कर सकते हैं। ऊपर से कवर करने के लिए फिर से थोड़े से आलू का मिक्सचर लगा देंगे, इसे अच्छे से प्रेस कर देंगे। तो देखिए हमारा स्टफिंग वाला modak भी एकदम रेडी हो गया है। आप चाहें तो इसमें चीज़ स्टफ़ कर सकते हैं, ड्राई फ्रूट स्टफ़ कर सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो आप इसमें स्टफ़ कर सकते हैं। इसी तरीके से हम सारे modak रेडी कर लेंगे और जब मेहमानों ने आना हो तो इसे आप पहले भी रेडी करके रख सकते हैं। अब कर लेते हैं इन्हें फ्राई। एक कढ़ाई में लेंगे ऑयल, उसे मीडियम टेम्परेचर पर हम गर्म कर लेंगे। पहले चेक कर लेंगे बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है, एक छोटा सा गोला डाल के हम चेक करेंगे। ये देखिए ऑयल एकदम ठीक गर्म है। इसमें डाल देंगे हम modak, एक एक करके डालेंगे और बहुत सारे इकट्ठे नहीं डालेंगे, एक बारी में सिर्फ चार ही डालेंगे। और इसे अभी हम चलाएंगे नहीं, पहले हल्का हल्का सिकने देते हैं। जब ये सिक जाएंगे हल्के से नीचे से, उसके बाद हम इसको चलाएंगे हल्के हल्के हाथ से ताकि ये टूटे ना। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ये फ्राई होके भी। फ्लेम हमें बिल्कुल स्लो रखनी है। पहले फ्लेम हाई करेंगे जब डालेंगे, और जब ये हल्के से फ्राई हो जाएंगे तब हम फ्लेम स्लो करके पकाएंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएं, कच्चे ना रहें। ये देखिए मैंने इसे ऑयल से निकाल दिया है। मैं आपको फोर्क से दिखाती हूँ ये कितने क्रिस्पी बने हैं। देखिए modak हमारे सर्व करने के लिए रेडी हैं। मैं इसे ग्रीन चटनी और खीरे के सैलेड के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहें तो टमाटो केचप या शेज़वान सॉस जो आपको पसंद है आप उसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही जूसी बने हैं। आइए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन दबाना ना भूलें।